World news के स्पॉन्सर हैं स्वागत अदरक लहसुन और मसाले, 100% प्योर एंड हाइजीनिक।
अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद, मेरे साथ देखिए World News. शुरुआत करते हैं Headlines से। इसराइली फोर्स और यहूदी आबादकारों के ख़िलाफ़ फ़लस्तीनी मज़ाहमतकारों के हमले जारी। इसराइली फोर्स की जारियत के ख़िलाफ़ गुज़िश्ता 24 घंटों में किए गए मुतअद्दिद हमले। इसराइली फोर्स के हमले में एक लड़की हुई शदीद ज़ख्मी। ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुज़ाहिरों में आई शिद्दत। ईरानी रजीम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने पर सुप्रीम लीडर अली खामनाई की भांजी को 3 साल कैद की सज़ा। यूक्रेन जंग में आ रही शिद्दत के दरमियान तुर्किया के सदर एर्दोगान ने फिर की जंगबंदी की पेशकश। कहा, तनाज़े को हल करने की वो अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। साइक्लोन मैंडोस ने तमिलनाडु में मचाई तबाही, उड़ गई घरों की छतें। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी देखा गया असर। हैदराबाद में सुबह से ही अबर आलूद है मौसम। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान क्रिकेट टूर्नामेंट के सवाल पर फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर ने कहा, टूर्नामेंट आते जाते रहते हैं। और आम आदमी पार्टी में कल 2 काउंसलर्स के साथ शामिल होने वाले कांग्रेस लीडर अली मेहदी ने की तौबा। अवाम के गुस्से और एहतजाज के बाद दोबारा कांग्रेस में हुए शामिल। ये थी Headlines. बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। फ़लस्तीन के मगरबी किनारे और मकबूज़ा बैतुल मुक़द्दस में इसराइली फोर्स और यहूदी आबादकारों के ख़िलाफ़ गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान फ़लस्तीनियों की मज़ाहमती कार्रवाइयाँ जारी हैं। फ़लस्तीनी इंफॉर्मेशन सेंटर ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मगरबी किनारे और अल-कुद्स में 33 कार्रवाइयों की निशानदेही की है। इनमें ख़ास तौर पर 2 शूटिंग की कार्रवाइयाँ, आबादकारों से तसादुम और उनकी गाड़ियों को तबाह करना और 16 मकामात पर तसादुम की कार्रवाइयाँ शामिल हैं। मज़ाहमती कारकुनों ने सलवाद कस्बे के करीब काबिज़ फ़ौज पर फायरिंग की और रमल्ला में औफरा बस्ती में भी फायरिंग की। इस दौरान ताज़ा तरीन खबर ये भी आ रही है कि बैतुल मुक़द्दस के अहाते में इसराइली सिक्योरिटी फोर्स ने जारहाना कार्रवाई करते हुए एक लड़की को शदीद ज़दोकोब किया और उसे तशद्दुद का निशाना बनाया।
صوب وجهه اللي بإيده.
सऊदी महकमे पासपोर्ट के कानून के मुताबिक घरेलू गैर मुल्की कारकुनों का अकामा 2 बरस के लिए रिन्यूअल कराया जा सकता है। सऊदी खबरसां इदारे के मुताबिक महकमे इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट जवाज़ात के तहत घरेलू कारकुनों के अकामे और 2 बरस के लिए रिन्यूअल किए जा सकते हैं, जबकि कमर्शियल कारकुन जो कि कंपनी या तिजारती इदारे की ज़ेर कफ़ालत होते हैं, उनके अकामों का इजरा और रिन्यूअल से कबल उनके वर्क परमिट बनाए जाते हैं। कमर्शियल कारकुनों के वर्क परमिट का इजरा और उनके रिन्यूअल वज़ारत अफरादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद आबादी के प्रोग्राम सऊदाइजेशन के तहत किया जाता है। चीन और खलीजी क़ायदीन ने मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला किया है कि खलीज ताउन कौंसिल के रुकन मुल्कों की सलामती अटूट अंग है, उसे टुकड़ों में नहीं बांटा जा सकता। ईरान की जानिब से इराक़, लबनान और यमन में मुसल्लह फ़िरक़ावाराना ग्रुपों की इमदाद जारी रहना काबिल मज़म्मत है। फ़रीक़ैन स्ट्रैटेजिक शिराकत के लिए काम करेंगे। फ़रीक़ैन मुश्तरका मफादात के हुसूल में एक दूसरे की मदद करेंगे। इन ख़यालात का इजहार चीनी और खलीजी क़यादत ने खलीजी चीनी सरबराही कॉन्फ्रेंस बराए ताउन व तरक्की के इजलास के मौके पर इत्तफ़ाक़ राय से मंजूर किए जाने वाले मुश्तरका एलामिया की मंजूरी देते हुए किया। कॉन्फ्रेंस की सदारत सऊदी वली अहद व वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने की।
सऊदी हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा ने रियाज व तेहरान के दरमियान जारी मज़ाकरात के उफ़क़ को ताबनाक करार देते हुए कहा कि ईरान ख़ित्ते का ही एक मुल्क और हमारा पड़ोसी है और हम ईरान के साथ ताउन के लिए अपनी कोशिशों को जारी रखेंगे। बता दें कि सऊदी अरब ने 3 जनवरी 2016 को तेहरान व मशहद में अपने सिफारती मराकज़ पर बाज़ अफराद के मुबैना हमलों के बाद ईरान के साथ अपने ताल्लुकात मुनक़ता कर लिए थे। सऊदी अरब के मारूफ शिया आलम दीन और मजहबी रहनुमा आयतुल्लाह शेख बाकर अल निमर को आले सऊद हुक्काम पर तनक़ीद और हुकूमत के ख़िलाफ़ अवाम को बगावत पर उकसाने जैसे मुतअद्दिद इल्ज़ामात के तहत सज़ाए मौत दे दिए जाने के बाद से दुनिया भर में बिलख़ुसूस ईरान में शदीद गम व गुस्से की लहर दौड़ गई थी। ईरान की सुप्रीम लीडर अली खामनाई की भांजी को भी 3 साल कैद की सज़ा सुना दी गई है। सुप्रीम लीडर की भांजी और बहन समेत बहन का तकरीबन पूरा ख़ानदान ईरानी हुकूमत मुखालिफ मुज़ाहिरों का हामी और इस हुकूमत के ख़ात्मे का ख्वाहिशमंद है। ख़ानदान के अफराद मुख्तलिफ मवाक़े पर ईरानी रजीम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते रहे हैं। ईरानी लीडर की बहन भी सिक्योरिटी अहलकारों को हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज का हिस्सा बनने का मशवरा दे चुके हैं, जबकि फ्रांस में एक भांजा भी ईरानी हुकूमत के सख्त खिलाफ बयान दे चुका है। सुप्रीम लीडर की भांजी फरीदा मराकानी को एक महीने पहले ही गिरफ्तार किया गया था और कल जुमा के रोज़ 3 साल कैद की सज़ा का ऐलान किया गया है। ईरान के जनूब मशरक़ी सूबे सीस्तान बलूचिस्तान में सुन्नी आलिम को अगवा के बाद कत्ल कर दिया गया। ये बात ईरानी हुकाम ने बताई है। कत्ल के इस ताज़ा तरीन वाक़े के बाद एक नई बदअमनी पैदा हो गई है। सीस्तानी सूबा ईरान का गरीब तरीन सूबा है। नस्ली तौर पर यह बलोच आबादी का इलाका है। इस इलाके में आमतौर पर तशद्दुद भरे वाक़यात होते रहते हैं। हत्ता कि 22 साला महसा अमीनी की हलाकत के बाद जारी मुल्क गीर एहतजाज के असरात इस सूबे में भी नज़र आए हैं। तुर्किया के सदर एर्दोगान का कहना है कि रूस और यूक्रेन तनाज़े को हल करने की वो अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। सदर एर्दोगान ने TRT world forum से खिताब करते हुए बताया कि वो रूस और यूक्रेन तनाज़े को हल करने के लिए रूसी सदर पुतिन और यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से बातचीत करेंगे। सदर एर्दोगान का कहना था कि तुर्किया अनाज की राहदारी के मुआहिदे को मज़ीद मजबूत करना चाहता है और ज़रूरतमंद ममालिक की मदद करना चाहता है। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस के मुतअद्दिद इलाकों में बिजली की सप्लाई मुतासर होने से पूरा शहर अंधेरे में डूब गया। एनेडिक्स इलेक्ट्रिक कंपनी के मुताबिक मुकामी वक्त के मुताबिक रात 11 बजे बिजली के तारों की मरम्मत की वजह से बिजली की सप्लाई में रुकावट पेश आई, जिसके बाद पेरिस के मुख्तलिफ इलाके अंधेरे में डूब गए। सेंट्रल पेरिस के हेड एरिनल वेल ने ट्वीट में इस बात की तस्दीक की और बताया कि पेरिस फायर ब्रिगेड बिजली के ट्रांसफार्मर में खराबी को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं।
बुलेटिन में खबरें अभी और भी हैं, फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं अहम नेशनल news. साइक्लोन मैंडोज जुमा की देर रात तमिलनाडु के साहिल को पार करते हुए 75 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से पहुंचा, जिसके बाद साइक्लोन गहरे दबाव की वजह से कमज़ोर पड़ गया। हालांकि कमज़ोर होने से पहले साइक्लोन मैंडोज ने तमिलनाडु में खूब तबाही मचाई। तमिलनाडु के कई अजला में घरों की छत उड़ जाने, पेड़ और पोल उखड़ जाने की खबरें सामने आई हैं। वहीं मूसलाधार बारिश की भी खबर है। इसके अलावा ख़राब मौसम की वजह से चेन्नई एयरपोर्ट पर 13 डोमेस्टिक और 3 इंटरनेशनल फ़्लाइट्स कैंसिल कर दी गई। इस दौरान स्कूल और कॉलेजों को भी आज छुट्टी दे दी गई है। साइक्लोन मैंडोज की वजह से तमिलनाडु में तो तबाही हुई ही है, वहीं पड़ोसी रियासत आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी इसका असर देखा गया। आज सुबह से ही तेलंगाना की दारुल हुकूमत हैदराबाद में मौसम अबर आलूद है और सुबह से ही सर्दी में खासा इजाफा देखा गया है। फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर ने india और पाकिस्तान के दरमियान क्रिकेट मैचेस नहीं होने की बात को खारिज किया। साथ ही उन्होंने सरहद पार से हो रही दहशतगर्दी को लेकर सख्त पैगाम दिया है। काबिल ज़िक्र है कि BCCI ने हाल ही में कहा था कि हिंदुस्तान एशिया कप 2023 के लिए पाकिस्तान का दौरा नहीं करेगा। इस सब की वजह BCCI और PCB के दरमियान ज़बरदस्त तनाज़ा हुआ था। फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर ने कहा कि टूर्नामेंट आते जाते रहते हैं और आप हुकूमत के मौक़िफ़ से वाकिफ़ हैं, देखते हैं क्या होता है। ये एक पेचीदा मसला है कि आप मुझसे बात करेंगे अगर मैं आपके सर पर बंदूक रख दूँ, अगर आपके पड़ोसी खुलेआम दहशतगर्दी की हिमायत करते हों। इस बारे में कोई राज नहीं है कि दहशतगर्दों का कायद कौन है, कैंप कहाँ है।
एक news चैनल के प्रोग्राम में शरीक हुए आम आदमी पार्टी के लीडर संजय सिंह ने बीजेपी पर तनकीद करते हुए कहा कि आप अवाम को चीन पाक का डर कब तक दिखाते रहेंगे। उन्होंने कहा कि आप राष्ट्रवाद की बात करते हैं, क्या हिंदुस्तान के pm की क़यादत में हिंदुस्तान इतना मजबूत नहीं हो पाया है कि आप दिन रात हिंदुस्तान की आवाम को चीन और पाकिस्तान से डराते रहते हैं। महंगाई पर सवाल पर बहस नहीं करेंगे, काले धन पर, बेरोज़गारी पर, MSP पर बहस नहीं करेंगे। जब भी बात करेंगे पाकिस्तान और चीन पर होगी। हिंदुस्तान को दुनिया के सामने इतना कमज़ोर मत बनाइए। कौम को आप कमज़ोर कर रहे हैं, आपने हिंदुस्तान को इस हालत में पहुंचा दिया है। संजय सिंह ने आगे तंज करते हुए कहा कि भारत माता की जय हिंदुस्तान की जायदादें बेचकर नहीं होगी। कांग्रेस कायद जयराम रमेश ने कहा कि हिमाचल में pm Modi समेत बड़े बड़े लीडरों की तशहीर के बावजूद बीजेपी हुकूमत फेल हो गई है।
ये इस बात से कोई नहीं भाग सकता और प्रधानमंत्री जरूर भागने की कोशिश कर रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश में उनके प्रचार के बावजूद, नड्डा साहब के प्रचार के बावजूद, अनुराग ठाकुर के प्रचार के बावजूद डबल इंजन सरकार डीरेल हो गई। 5% वोट शेयर घटा और कांग्रेस पार्टी को फिर से जनादेश मिला।
आम आदमी पार्टी में शामिल होने वाले दिल्ली कांग्रेस के वाइस प्रेसिडेंट अली मेहदी अवाम के ज़बरदस्त एहतजाज के बाद दोबारा कांग्रेस में आ गए हैं। अवाम की शदीद एहतजाज और गुस्से को देखते हुए जहां उन्होंने अवाम से माफ़ी मांगी, वहीं अपने साथ गए दो काउंसलर्स के बारे में भी उन्होंने कहा कि ये दोनों भी वापस आ जाएंगे और वो हमेशा कांग्रेस में ही रहेंगे।
रहूंगा, मुझे कोई पोस्ट नहीं चाहिए, मैं कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता, राहुल गांधी का कार्यकर्ता बन के रहूंगा। मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है, मैं उस गलती की राहुल गांधी जी से, प्रियंका जी से, अपने सभी क्षेत्रवासियों से और कांग्रेस पार्टी से हाथ जोड़ के माफी मांगता हूं। और मैं कांग्रेस पार्टी के अंदर था, हूं और रहूंगा। कांग्रेस पार्टी मेरे दिल में है। मेरे पिताजी 40 साल से वो कांग्रेस पार्टी में है। मुझसे जो गलती हुई है मैं उसकी क्षमा मांगता हूं। मेरे निगम पार्षद ने भी अभी, हाजी खुशनूद ने, सबीला बेगम के हस्बैंड ने भी एक वीडियो मैंने उनसे डलवाई, उन्होंने भी डाल दी। अभी जावेद चौधरी और हमारे बाकी ब्लॉक अध्यक्ष भी आ रहे हैं, वो भी ये वीडियो डालेंगे। और हम कांग्रेस पार्टी में थे, हैं और रहेंगे। जय हिंद, जय कांग्रेस, राहुल गांधी जिंदाबाद, प्रियंका गांधी जिंदाबाद।
MCD में शानदार जीत के बाद केजरीवाल ने अपने नौ मुंतखब काउंसलर्स को मशवरा दिया कि उन्हें बीजेपी खरीदने की कोशिश करेगी। साथ ही उन्होंने तेलंगाना में MLAs की खरीदी मामले का भी जिक्र किया।
और लास्ट में एक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये अब आप लोगों को ख़रीदने की कोशिश करेंगे। ऑलरेडी फ़ोन आने चालू हो गए हैं, कुछ लोगों के पास फ़ोन आए हैं, किसी को कह रहे हैं 10 लाख ले लो, किसी को कह रहे हैं 50 लाख ले लो, हमारे पक्ष में वोट डाल दो हमारे। मुझे पूरी उम्मीद है आप में से कोई नहीं बिकने वाला, एक एक आप में से हीरा है, मेरे को पूरी उम्मीद है।
लेकिन इनको एक्सपोज करना भी ज़रूरी है। तो अपने अपने फ़ोन रिकॉर्डिंग पे लगा लो, जो भी फ़ोन आए रिकॉर्ड हो जाएगा, तो रिकॉर्डिंग पे लगा लो, रिकॉर्ड कर लेना। और अगर कोई आके मिले तो धीरे से अपना फ़ोन की रिकॉर्डिंग ऑन कर देना, चाहे ऑडियो रिकॉर्डिंग he on कर लेना, इनको रिकॉर्ड कर लो, इनको एक्सपोज करना। तेलंगाना का देखा था आप लोगों ने, तेलंगाना में किस तरह से ये एमएलए खरीदने गए थे, देखी थी आप लोगों ने वो वीडियो आई थी, उसमें ये भी कह रहे थे दिल्ली के हमने 40 एमएलए खरीद लिए, तो 100 करोड़ रुपए तेलंगाना के एमएलए तेलंगाना की सरकार गिराने के, उन्होंने रिकॉर्डिंग कर ली इनकी सारी, और ये फंस गए। और इसमें सारे बड़े बड़े नेताओं के नाम ले रहे थे। तो अगर कोई भी आए आपके पास, सबकी रिकॉर्डिंग कर लो और रिकॉर्डिंग करके इनको एक्सपोज करेंगे। इनकी कुरीतियाँ जनता के सामने लाना बहुत ज़रूरी है। और अगर किसी के पास भी फ़ोन आए, कोई मिलने आए, तुरंत अपने कोऑर्डिनेटर को बता देना। अभी जो मनीष जी ने बताया, आतिशी, दुर्गेश, सौरभ, आदिल जो हैं, इनमें से जैसे ही आपके पास आपके एमएलएज भी हैं, अपने एमएलएज के भी संपर्क में रहना, और अगर कोई ज़रूरत पड़े तो इनको भी बता देना, अपने अपने एमएलए को बता देना या ऊपर बता देना, उनको ज़रूर बता देना ताकि इसके ऊपर हम तुरंत एक्शन ले सकें। आप लोग सब लोग का अगले 5 साल खूब अच्छे बीतें, आप लोग खूब एंजॉय करो काम करना, जनता के खूब आपको आशीर्वाद मिले, ऐसे मैं प्रभु से कामना करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।
और अब आखिर में Headlines पर एक और नज़र। इसराइली फोर्स और यहूदी आबादकारों के खिलाफ फ़लस्तीनी मज़ाहमतकारों के हमले जारी। इसराइली फोर्स की जारियत के खिलाफ गुज़िश्ता 24 घंटों में किए गए मुतअद्दिद हमले। इसराइली फोर्स के हमले में एक लड़की हुई शदीद ज़ख्मी। ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों में आई शिद्दत। ईरानी रजीम के खिलाफ आवाज़ उठाने पर सुप्रीम लीडर अली खामनाई की भांजी को 3 साल कैद की सज़ा। यूक्रेन जंग में आ रही शिद्दत के दरमियान तुर्किया के सदर एर्दोगान ने फिर की जंगबंदी की पेशकश। कहा, तनाज़े को हल करने की वो अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। साइक्लोन मैंडोस ने तमिलनाडु में मचाई तबाही, उड़ गई घरों की छतें। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी देखा गया असर। हैदराबाद में सुबह से ही अबर आलूद है मौसम। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान क्रिकेट टूर्नामेंट के सवाल पर फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर ने कहा, टूर्नामेंट आते जाते रहते हैं। और आम आदमी पार्टी में कल 2 काउंसलर्स के साथ शामिल होने वाले कांग्रेस लीडर अली मेहदी ने की तौबा। अवाम के गुस्से और एहतजाज के बाद दोबारा कांग्रेस में हुए शामिल।
World news में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल news. देखते रहिए BBN channel.
BBN channel के व्यूअर्स के लिए एक अहम इत्तला। अब BBN channel का टेलीकास्ट भारत भर में हो रहा है। हमारे व्यूअर्स भारत में कहीं भी tv पर अब BBN channel देख सकते हैं। स्क्रीन पर BBN channel की टेलीकास्ट डिटेल्स दस्तयाब हैं। इसके अलावा भारत भर में किसी भी एरिया में अगर आप BBN channel देखना चाहते हैं तो आप अपने केबल ऑपरेटर को इसके लिए कह सकते हैं। आपकी डिमांड पर वो ज़रूर BBN channel telecast करेंगे, क्योंकि BBN एक फ्री टू एयर चैनल है। इसके लिए आपको सिर्फ हमारे दिए गए नंबर पर केबल ऑपरेटर से कॉल या व्हाट्सएप पर मैसेज करवाना है। हम आपके केबल ऑपरेटर तक BBN channel पहुंचा देंगे, जिससे वो आपके एरिया में टेलीकास्ट कर सकते हैं। इसके लिए चैनल की हमारी पूरी टीम लगातार काम कर रही है ताकि आप तक BBN channel को पहुंचाया जाए। इसके अलावा BBN channel को भारत भर में रिपोर्टर्स की ज़रूरत है। अगर आप सहाफ़ी हैं और BBN channel से जुड़ना चाहते हैं तो आप भी दिए गए नंबर पर रब्त कर सकते हैं।